उसमें जो है आँख ओख जो बनी है, मुझे भी लगता है जिसे आँख ओख बनाया गया है। बाकी तो वहाँ जो कटिंग हुआ है उसमें आकार है, तो जैसे कि अभी पेट पेड़ काटो काट काटा जाता है जब, तो उसमें आ, ऐसे बना रहता है आकार, गांठ बना रहता है ना, उसी पे जैसे लगता है हाँ माँ का जैसे आँख जैसा दिख रहा है मुँह, वैसे वो निकला है।
गांठ बन जाता है,
मतलब देवी जी निकली हैं तो अच्छी बात है, माँ का लोग दर्शन करेंगे, पूजा पाठ करेंगे। और वहाँ तो सब बिजनेस खोल दिए हैं <laughs> तुरंत माँ के निकलते ही बिजनेस चालू। तो
एक सोशल मीडिया पर चर्चा बेहद गणेशपुर की हो रही है, जहां नवरात्रि से पहले एक नीम का पेड़ है और माँ शीतला की आकृति बनती है। इसके बाद दो कहा जाए दो दो बातें हो रही हैं, एक तो लोग श्रद्धा से जोड़कर देख रहे हैं और दूसरी ओर जहां लोग हैं वो कह रहे हैं कि ये तो सिर्फ अंधविश्वास है जो ऐसी इस तरीके की बात कर रहे हैं।
अंधविश्वास वाली बात अलग है और वहाँ माँ शीतला प्रकट हुई हैं, बहुत अच्छी बात है। और देखिए पूजा कहीं भी करो वहाँ देवी का वास हर जगह, जहाँ आप मन से मान लेंगे, चाहे वहाँ निकली हो देवी या ना निकली हो। और इस समय तो नवरात्रि का दिन है और हर जगह माँ विराजमान है। हाँ, हमारे भी यहाँ मंदिर है, मंदिर के सामने <laughs> नीम का पेड़ है और वहाँ भी दुर्गा जी का वास है। अगर दिल से मानो तो दुर्गा जी का वास है, अगर ना मानो तो कुछ भी नहीं है। हाँ, और उसमें जो है आँख ओख जो बनी है, मुझे भी लगता है जिसे आँख ओख बनाया गया है। बाकी तो वहाँ जो कटिंग हुआ है उसमें आकार है, तो जैसे कि अभी पेट पेड़ काटो काट काटा जाता है जब, तो उसमें आ, ऐसे बना रहता है आकार, गांठ बना रहता है ना, उसी पे जैसे लगता है हाँ माँ का जैसे आँख जैसा दिख रहा है मुँह, वैसे वो निकला है।
गांठ बन जाता है।
जैसे आँख ओख दिख रहा है तो लोग दिल से मानते हैं कि हाँ माँ है, और अच्छी बात है माँ प्रकट हुई हैं। तो लोग मतलब अच्छे सजा भी दिए हैं आँखों मतलब जो आकार बना था उस पर आँख भी बना दिए हैं अच्छे से। और उसमें तो चुन हाँ बिल्कुल।
जहाँ आस्था है वही रास्ता है, वहाँ जाने के लिए भी रास्ता नहीं है। <laughs>
<laughs> वही बात ना, तो चुनरी उनरी लगा के सब सजा दिए हैं, दान के पेटी उटी भी रख दिए हैं सब। वीडियो में देखती रहती हूँ वहाँ क्या हो रहा है जी, अच्छा लगता है।
दान की पेटी भी रख दी है, पंडा भी पहुंच गए हैं।
<laughs> मतलब देवी जी निकली हैं तो अच्छी बात है, माँ का लोग दर्शन करेंगे, पूजा पाठ करेंगे। और वहाँ तो सब बिजनेस खोल दिए हैं <laughs> तुरंत माँ के निकलते ही बिजनेस चालू। तो
की उम्मीद पर आप खड़ा उतर खड़ा उतरती हैं, तो क्या सुनाना चाहेंगे?
मैया दिल बेकरार तेरे बिना, मैया हुआ बुरा हाल तेरे बिना, मैया दिल बेकरार तेरे बिना, मैया हुआ बुरा हाल तेरे बिना, मैया देखो हमारी ये आंखें, मैया देखो हमारी ये आंखें, हुआ रो रो के लाल तेरे बिना, हुआ रो रो के लाल तेरे बिना, मैया दिल बेकरार तेरे बिना, मैया हुआ बुरा हाल तेरे बिना।
बेकरार
मैया देखो हमारी ये मंदिर, मैया देखो हमारी ये मंदिर, भक्त बैठे हजार तेरे बिना, भक्त बैठे हजार तेरे बिना, मैया दिल बेकरार तेरे बिना, मैया हुआ बुरा हाल तेरे बिना।
इन दिनों।